चलिए खबरों में अब आगे बढ़ते हैं अब विस्तार से आपको खबरे बताते हैं और नीट एक्जाम पेपर धांदली से जुड़ी हुई बड़ी खबर सबसे पहले आप जानिए देखें इंडिया न्यूस की खबर का हुआ है बड़ा सा चुकि पहले दिन से ही इन अभ यूजी परिक्षा की जांच अब CBI करेगी ये मांग पहले से चात्रों की चलिया रही थी नीट यूजी परिक्षा में गडबडी से जुड़ा ये पूरा मामला इस पूरे मामले के लेटेस्ट अबडेट्स ये हैं कि CBI मामले की जांच करेगी आज नीट जो PG एक्जाम हो मुख को सौपी गई है एंटी में सुधार की मांग देशपर में हो रही है विपक्ष ने कई सवाल इसको लेकर पूछे अब बड़ा अपडेट ये कि नीट यूजी एक्जाम धांदली मामले में ये बड़ा एक्षिन हुआ है जहां पर शिक्षा उन्षाले ने CBI को अपी गई और अब नीट मामले को लेकर भी ये एक्षिन लिया गया है नीट यूजी परिक्षा की जांच अब CBI करेगी क्योंकि देश के अलग अलग हिस्तों से धांदली के मामले सामने आते रहे परत दर परत खुल रही है कई लोगों तक जांच का शिकंजा पहुंच च चुकी हैं सबसे बड़ी बात ये की इंडिया न्यूस पर वो लाइफ सबूत हमने आपको दिखाए हैं जिसमें कुबूल नामा कही लोगों की तरफ से किया गया है वो कुबूल नामा जिसमें वाना गया कि कैसे पेपर को लेकर सेटिंग हुई थी कैसे एक खास सेंटर पा मांगे को लेकर हाई लेवल कमेटी बुला ली है बना ली है यहां समीती दो महीने में मंत्राले को पूरे रिपोर्ट जाच की सौपने वाली है साथ अधिकारी साई लेवल कमेटी का हिस्सा जिनकी और से इस पूरे मामले पर जो सभी तत्ते हैं वो एक खटा किये जाएंगे जांच की जाएगी हाई लेवल कमेटी का गठन किया गया है शिक्षा मंत्राले की और से एंटिये को लेकर चुकी तमाम तरह के सवाल एंटिये इस वक्त पूरी तरह से सवालों के घेरे में हैं दोजार सत्रा और अठारा के बीच एंटिये का गठन हुआ था और गठन इसलिए किया गया था ताकि जो इस तरह की प्रवेश्च परिक्षाएं हैं उनमें ट्रांस्पिरिंसी हो उनमें पारदर्शिता हो लेकिन एंटिये की और से जिस तरह से धांधली की गई है कई अलग-अलग बड़े स्तर पर जो धांधलियां सामने आई हैं उसके बाद सवाल कई सारे हैं और अब शिक्षामंत्राले की और से खुद ये बात कही गई थी कि 0.001% कोई भी अगर इस पूरे मामले में पाया जाता है दोशी तो फिर उनके खिलाब सकती से निप्टा जाएगा उनके खिलाब सकत आक्शन होगा और सरकार अब आक्शन मोड में नजर भी आ रही है CBI पूरे मामले की जांच करेगी साथी साथ यहां पर शिक्षामंत्री की और से हाई लेवल कमेटी का भी गठन किया गया है जुसमें साथ सदसे होंगे जो की इस मामले की अलग से जांच करेंगे साथी साथ एक और बड़ा अपजेट आपको जल्दी से बता देते हैं और वो यह है कि नीट पीजी की जो परिक्षा आज होने वाली थी उससे स्थगित कर दिया गया है अगले आदेश तक के लिए नीट पीजी परिक्षा स्थगित की गई है आज यह परिक्षा होनी थी जिसमें करीब सबादो लाग शात्रों को अपीर करना था सबादो लाग शात्रों की और से रजिस्ट्रेशन कराया गया था परिक्षा की जो नई तारीके हैं वो जल्दी उनका ऐलान हो जाएगा यानि कि ये परिक्षा आगे कब होनी है ये बताया जाएगा इन सब के बीच में शिक्षा मंत्राले अब तेजी से अक्शन मोड में आता हुआ साथ अधिकारियों की हाई लेवल कमीटी बनाई गई है जो इस पूरे मामले पर निगरानी रखेगी साथी साथ CBI को इस पूरे मामले की जाच भी सौब दी गई है अब अगले आदेश तक नीट पीजी परिक्षा स्थगित की गई है आज ही होनी थी नीट पीजी की परिक्षा अब परिक्षा की जो नई तारीक है वो बहुत ही जल्द सामने आ जाएगी ये मालूम हो जाएगा कि कब नीट पीजी की परिक्षा होनी है नीट यूजी के एक्जाम को लेकर देशपर में जो परिक्षारती हैं, जो परिवार हैं, अब इवावक हैं, उनका घुस्सा सात्वे आस्मान पर है ऐसे में नीट पीजी की जो परिक्षा होनी थी उसे अभी के लिए पोस्पोन किया गया है आगे कौन सी वो डेट्स होंगी, ये बहुत जल्द सामने आ जाएगा लेकिन अब तक जो देशपर में गुस्सा है, वो सात्वे आस्मान पर और यहीं मांगो रही थी कि निश्पक जाच हो तो CBI अब इस मामले में जाच को आगे बढ़ाएगी बिल्कुल तो देखे, कई बड़े अपडेट से इस पूरे मामले के और चलिए क्या कदम सरकार के और से उठाएगा है एक्शन मोर में पूरी तरीके से सरकार नजर आ रही है हाई लेवल कमेटी का गठन किया गया है पूरे मामले की जान CBI को सौपी गई है NTA में सुधार के लिए देखे कमेटी का गठन किया गया है संरचना और कारेप्रणाली की सिपारिश देगी कमेटी दो माईने में अपनी रिपोर्ट तैयार करेगी और शा मंत्रा को ये रिपोर्ट सौपी जाएगी डॉक्टर राधा कृष्णन होंगे कमेटी के अध्यक्ष कमेटी का अध्यक्ष डॉक्टर राधा कृष्णन को बनाया गया है साती साथ कमेटी को दो महीने का वक्त दिया गया है इस कमेटी के पास दो महीने का वक्त होगा दो महीने में ये पूरी जांच रिपोर्ट कमेटी तयार करेगी जिसके अधियक जॉक्टर राधा कृष्ण होंगे एक्जाम प्रोसेस में सुधार, डेटा, साती साथ याचिकाई इस पूरे मामले में दाखिल की गई थी अलग-अलग कोट्स में साथी साथ उचुतम ने आया ले यानि कि सुप्रीम कोट में उसमें एक प्रमुख माह ये भी थी कि पूरे मामले की जाँच CBI को सौपी जाए और ये बड़ा एक्शन बड़ा कदम सरकार का कि CBI पूरे मामले की जाँच करेगी अब दूसरा फैसला क्या सरकार का ये आपको बता देते हैं NTA में सुधार के लिए सरकार के कमेटी का गठन किया गया है साथ दस ये कमेटी है साथ अधिकारी इसमें शामिल हैं जिसके अधियक्ष डॉक्टर आधा कृष्ण बनाए गए है दो महिने का इस कमेटी के पास वक्त होगा सरकार का तीसरा फैसला क्या है देखी NTA के DG को हटा दिया गया है सुबोध कुमार को उनके पद से हटा दिया गया है साथी साथ प्रदीप सिंग खरोला जो की आई है सदिकारी है उन्हें NTA का नया DG बनाया गया है NTA इस वक्त तमाम सवालों में है पुरी तरह से सवालों से NTA इस वक्त घिरा हुआ है नैशनल टेस्टिंग एजनसी और अब नये DG बनाए गए है जाहिर है उनके सामने चुनौतियां अब बहुत सारी रहने वाली है और नीट एक्जाम धांदली ब्रेकिंग आपको बता देते हैं नीट यूजर परीक्षा में अन्यमिता सुजुडा पूरा मामला शिक्षा मंतरा ले ने CBI पूरे मामले की जांच सौप दी है ये सबसे बड़ा एक्षन है कि CBI को जांच सौपी गई है दीजी हटा दिये गए हैं NTA के साती साथ साथ सदसीय कमेटी का भी गठन किया गए है शिक्षा मंतरी ने हाई लेवल कमेटी बनाई है जिसमें साथ सदसे होंगे डॉक्टर आधा कृषन उस कमेटी के अध्यक्ष दो माइने का कमेटी के पास समय होगा समीती दो माइने में मंतराले को रिपोर्ट देगी पूरी रिपोर्ट तयार की जाएगी अलग-अलग पहलू पर जो पूरी जांच है वो होगी रिपोर्ट अलग-अलग पॉइंटर्स पर तयार की जाएगी इस कमेटी की और से और फिर वो रिपोर्ट सौपी जाएगी शिक्षा मंतराले को NTA के DG को देखे हटाया गया है सुबोत कुमार जोकी NTA के DG जिनके रहते हुए ये बड़ी धांदलिया हुई अलग-अलग लेबल पर सवाल कई सारे उठे चात्रों के भविशे के साथ आप कैसकते हैं कि खिलवाड हुआ चुकि पेपर लीक हो गया एक्जाम से पहले ही पेपर आउट हो गया अलग-अलग राजियों से कनेक्शन कई लोगों की गिरफतारिया भी तक हो चुकी है नीटी, नीट पीजी की जो परिक्षा आज होने वाली थी देखे उसे स्थगित कर दिया गया है अगले आदेश तक नीट पीजी परिक्षा स्थगित कर दी गई है सबादो लाख बच्चों की और से अपियर किया जाना था इस एक्जाम में जो आज होने वाली थी इसमें पुरुष भी मायलाई भी साथिसाथ पांच ट्रांजजेंडर भी जिनकी और से रिजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा गया था लेकिन आज होने वाली नीट पीजी परिक्षा फिलहाल रद कर दी गई है पूरे मामले की ये सबसे बड़ा अपडेट इस पूरे मामले का है साती साथ नए डीजी जो अब होंगे उनके सामने जाहर है बड़ी चुनौतिया रहने वाली है साती साथ लोगों का जो भरोसा इस वक्त अंटिया से उच्छछँ का है उस भरोसे को कैसे अंटिया वापस लेकर आए शात्रों के भविशे के साथ आगे कभी कोई खिलवार ना हो साती साथ आपको बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर सरकार की और से जो नया कानून है वो भी लागू कर दिया गया है जुसमे प्रावधान ये है कि एक करोड रुपे तक की सजा आपको हो सकती है और साथ ही साथ अगर हम बात करें सजा के लावा तो तीन से दस साल तक की सजा भी हो सकती है तो इतमाम एक्षन तमाम कारवाई जो अबी तक हमने काई हैं